मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 5 जून एवं 6 जून का दिन मिथुन राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा। आने वाले समय में मिथुन राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके धन संपत्ति, आपके आर्थिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपको अपने फिजूल खर्ची, अपने फालतू के खर्चों पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका आर्थिक जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो आने वाले समय में आपका पारिवारिक जीवन सामान्य से कुछ नीचे होगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपके घर परिवार में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या था तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत आपको करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा खराब होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम जीवन की बात करें तो प्रेम जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो आपका प्रेम जीवन बहुत ज़्यादा रोमांचक एवं बेहतर होगा। आने वाले समय में आपके प्रेमी या आपकी प्रेमिका का सपोर्ट, इन लोगों का साथ आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली रंग है नारंगी एवं सुनहरा। आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यानी कि टू। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको भगवान गणेश की पूजा करनी चाहिए। मित्रों, यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा।
तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दे एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।